हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और होली के लिए सब लोग व्यस्त होंगे। क्योंकि होली का त्यौहार है तो सभी लोगों के घरों में काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मेरी तरफ से आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएँ और आप सब लोग होली अच्छे से मनाएँ, खुशियाँ मनाएँ और अच्छे से इंजॉय करें। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको, जैसे कि आपने टाइटल पढ़ लिया होगा कि चिड़िया और गिलहरी का जो मेरा टॉपिक है आज का, तो मैं उसी के बारे में बात करूंगी। तो देख सकते हैं ये चिड़िया जो है गार्डन में आई हुई हैं और चिड़िया सभी के गार्डन में आती हैं और सुबह सुबह के टाइम तो बहुत ज़्यादा ये चहचहाती हैं तो अच्छा लगता है। और तो फ्रेंड्स, लेकिन चिड़िया और जो गिलहरी हमारे गार्डन में होती हैं, इनके फ़ायदे भी होते हैं। तो इनके क्या क्या फ़ायदे होते हैं तो ये भी मैं बताऊंगी और इनके लिए हमें क्या करना होता है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो जैसे कि चिड़िया आप देख रहे हैं घूम रही हैं तो अच्छी लगती है सब घूमते हुए। तो ये क्या करती है, इनको चाहिए खाना। तो जैसे ये यहाँ पे आई है और यहाँ पे देखिए बाइक के जो है हैंडल के पास बैठी हुई है और ये उड़ के जाएगी अब जो है इसकी टोकरी में। तो ये है गिलहरी की टोकरी, इसमें गिलहरी का खाना रहता है क्योंकि गिलहरी जो है मेरे गार्डन में बहुत सारी गिलहरी हैं। तो फ्रेंड्स, अभी एक व्यूवर्स का मेरे पास कमेंट आया कि गिलहरी जो है नुकसान करती हैं तो उससे वो परेशान है, तो उसके लिए क्या उपाय करें। तो मैं उन्हें बताऊंगी कि वो अपने गार्डन में जिस तरीके से मैंने टोकरी लगा रखी है, उनके लिए खाना रखा है, तो वो भी इसी तरीके से अपने गार्डन में टोकरी बना करके उनके लिए खाना रख दें। जब गिलहरी को खाना खाने के लिए मिल जाएगा तो वो फिर आपके प्लांट का कोई भी नुकसान नहीं करेंगी। तो ये देखिए, मैं आज बना रही हूँ चिड़ियों के लिए टोकरी, क्योंकि गिलहरी की टोकरी में जब भी चिड़िया खाना खाती है तो गिलहरी आकर के उसको भगा देती हैं। तो उससे क्या होता है, इनका दोनों का चलता रहता है, कभी चिड़िया बैठ जाती है तो कभी गिलहरी। तो इस तरीके से कभी कभी दोनों भी बैठ जाती हैं आराम से, दोनों भी खाती रहती है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जो है झगड़ा तो ज़रूर होता है। तो मैंने क्या किया है, तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि मैं चिड़िया के लिए भी एक टोकरी अलग से बांध देती हूँ और इसमें जो है चिड़ियों का खाना हो जाएगा। आएगी तो गिलहरी इसके अंदर भी, ऐसी बात नहीं कि वो मान जाएगी, वो इधर भी आएगी और उधर भी जाएगी, लेकिन यह दो जगह हो जाएगा तो फिर आसान रहेगा। तो फ्रेंड्स, गिलहरी के लिए आप ब्रेड है, गिलहरी और चिड़िया दोनों ही खा लेती है। ब्रेड है, बिस्किट है, नमकीन है, जो भी चीज़ें आपके घर में, और रोटी है तो रोटी के भी आप छोटे छोटे से टुकड़े तोड़ के इसके अंदर डाल सकते हैं। तो इस तरीके की टोकरी बना करके आप गार्डन में लगा दीजिए, तो इससे क्या होगा कि उनको खाना मिल जाएगा आराम से, तो वो कोई भी नुकसान आपका नहीं करेंगी, ना ही वो आपके प्लांट को काटेंगी, ना ही आपके किसी भी चीज़ को नुकसान करेंगी। और फ्रेंड्स, गिलहरी और चिड़िया का फ़ायदा भी बहुत होता है। तो आप कहेंगे कि इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि जैसे कि ये गिलहरी कहीं भी बाहर दूर दूर तक घूमने के लिए जाती हैं तो बहुत सारे ये जो है फल खाती हैं, जो भी प्लांट पे आए हुए बीज खाती हैं। तो उससे क्या होता है, ये बीज खा करके जहाँ पर भी जा कर के ये पोटी करती है तो वहाँ पर वहाँ नए नए जो है पौधे उग के आ जाते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरीके से गिलहरी और जो चिड़िया होती है ना, तो ये क्या करती हैं, इनकी वजह से जैसे आपने देखा होगा कि गार्डन में कहीं पीपल का पेड़ उग के आ जाता है, कहीं बड़ का पेड़ आ जाता है, और भी बहुत सारे पेड़ आ जाते हैं निकल निकल के। तो ये चिड़िया और गिलहरी की ही मेहरबानी होती है कि बहुत सारे प्लांट हमारे अपने आप से उग के आ जाते हैं। हम सोचते हैं, अरे वाह, एक प्लांट और मिल गया, पता नहीं कैसे हो गया, ये कहाँ से आ गया। तो ये कहाँ से नहीं आ जाता है फ्रेंड्स। तो ये जो है, ये जो जाती है ना कहीं कहीं घूमने जाती हैं उड़ के, चिड़िया भी दूर दूर जाती हैं और जो है खाती हैं पौधों पेड़ पे जाके कोई भी खाती हैं तो उसके जो बीज होते हैं ना छोटे छोटे बीज निकलते हैं तो वो सारे बीज ये जहाँ पर बैठेंगी वहीं पर जो है ये बीज वहाँ पर होंगे तो वहाँ क्या है अलग नए नए पौधे निकल के आ जाते हैं। अब गार्डन में तो उन्हें पानी मिलता है तो वो बड़े हो जाते हैं, पनप जाते हैं और वैसे वैसी जगह में कहीं होते हैं तो वो वहाँ पर सूख जाते हैं, नहीं उगते हैं। तो आपने देखा होगा पीपल बर्ड जैसे जगह जगह पे उगे रहते हैं तो वो अपने आप से उग जाते हैं। नहीं, वो सब जहाँ पर चिड़िया और ये पक्षी हमारे वो करते हैं, बीट करते हैं तो वहीं से ये उग जाते हैं। तो इस तरीके से चिड़िया और गिलहरी जो है बहुत सारे प्लांट भी हमारे गार्डन में उग जाते हैं इन्हीं की वजह से। तो ये देखिए यहाँ पर पानी आपको दिखा रही हूँ, वाटर फाउंटेन है, चलता है, इससे तो पौधे भी खुश रहते हैं पानी की वजह से, लेकिन जो चिड़िया और गिलहरी है वो पानी भी पी लेती हैं इसके अंदर से। और भी बहुत सारे पक्षी आते हैं तो सब यहाँ पर पानी पी लेते हैं। तो गर्मी का जैसे जैसे मौसम आ रहा है तो पानी की व्यवस्था हमें सभी को अपने गार्डन में रखनी चाहिए ताकि जो है ये सारे पक्षी पानी पी सके आराम से। और ये देखिए गिलहरी की मैं आपको दिखाती हूँ टोकरी में उसके क्या खाना रखा हुआ है, तो अभी आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं ना चिड़िया जो है ये आई हुई है और चिड़िया देखो अभी खा करके उड़ के गई है। और अब देखिए ये जाएगी वहाँ पर गाड़ी का शीशे में जो है देखेगी, खाना खा के आई है। और अभी देखिए उसको सामने से दूसरी चिड़िया दिखाई देगी इसमें शीशे में, तो वो उसको चोंच मारेगी कि वो सोचती है कि यहाँ पर दूसरी चिड़िया है। इसका डेली का यही काम है और ये रोज़ाना करती है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स इस चिड़िया ने अपना घर एक यहाँ पर मैंने सामने जो दीवार पर टायर लगाया है, आपने देखा है ना वो टायर लगा हुआ, तो उसके अंदर इसने अपना घोंसला बना रखा है। तो ये पिछले साल भी इसने यहाँ पर घोंसला बनाया था। और जो एक छोटी छोटी सी जो चिड़िया होती हैं तो उन्होंने भी जो सिंगोनियम का प्लांट है उसके अंदर अब की बार फिर से घोंसला बना लिया है। पिछले साल भी उन्होंने घोंसला बनाया था। तो मैंने जो है ना इसीलिए ये बहुत सारे घोंसले बना करके लगा दिए हैं। ये मार्च अप्रैल में जो है इस तरह से घोंसले बनाती हैं और यहाँ पर अपने अंडे देती हैं। तो ये काम जो है मैंने गार्डन में किया है। और आगे आगे फ्रेंड्स चाहूँगी कि बहुत सारे घोंसले बनाऊँगी और अपने गार्डन में बहुत सारे जो है चिड़िया हमारे गार्डन में आए तो अच्छा लगता है। तो ये देख सकते हैं आप, इसकी टोकरी में से मैं दिखाती हूँ, इसमें अंदर खाना रखा हुआ है। तो ये देखिए ये रखी हुई है नमकीन। तो इस तरह से जो बची हुई नमकीन होती है मैं इसके अंदर डाल देती हूँ और छोटे छोटे से बिस्किट के टुकड़े डाल देती हूँ, ब्रेड डाल देती हूँ, रोटी के टुकड़े डाल देती हूँ। तो ये जो है ना इसमें आराम से खा लेती हैं। और गिलहरी जो है इसमें मैंने इस जगह पे इसको लगाया, यहाँ पर जो है ना जाली जो लगी हुई है ना, तो इस पर चल के वो आती है और आराम से यहाँ पर आ जाती है इसके अंदर। अगर मैं नीचे रखती हूँ तो बंदर आ जाते हैं और उसको जो है बिल्कुल खाने नहीं देते हैं, वो सारा बिखेर जाते हैं, कर जाते हैं। अब तो फ्रेंड्स जो बंदर वाला मैंने उपाय किया है तो उस उपाय से मुझे सौ परसेंट फ़ायदा हुआ है। तो आप भी उस वीडियो को देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर किए कीजिए ताकि सभी को इस बात का फ़ायदा हो। देखिए ना तो बंदर का नुकसान हो रहा है और ना ही किसी और का नुकसान हो रहा है, हमारा गार्डन और बच रहा है इसकी वजह से। तो आपने, आपको ये उपाय जो मैंने बताया वो करना है। तो देखिए बंदर जो है गार्डन के चारों तरफ़ घूमते हैं, लेकिन अंदर नहीं आएगा कोई भी, क्योंकि अब मैंने सब जगह वो उपाय अपना कर दिया है। तो देखिए गिलहरी कैसे आराम से घूम रही है और कैसे वजह से यहाँ पर बैठी हुई है। तो मेरे पास जो बड़े बड़े प्लांट भी हैं तो गिलहरी जो है इनके ऊपर आराम से घूमती हैं, बैठती हैं, मज़े करती हैं पूरे। तो चिड़िया और जो है गिलहरी का मैं इस तरीके से ख्याल रखती हूँ, इनके लिए पानी भी रखती हूँ, खाना भी रखती हूँ। तो ये मेरे जो है बगीचे में कोई भी नुकसान नहीं करती हैं। तो अगर आपको नुकसान से बचना है और इनका फ़ायदा उठाना है तो आपको भी इनके लिए ये जो मेरी ट्रिक है तो ये आप अपना करके देख सकते हैं, हो सकता है आपका भी फ़ायदा हो जाए। तो इस तरीके से फ्रेंड्स मैं तो करती हूँ, मैं तो बहुत साल से जब से मेरा गार्डन है तो मैंने इनके लिए टोकरी पहले भी लगा रखी थी। टोकरी लगा के हमेशा रखती हूँ। तो पहले क्या करते थे, बंदर जो है बहुत परेशान करते थे, लेकिन अब बंदर से शायद मुझे लगता है छुटकारा मिल गया है मुझे। अब कोई भी बंदर अंदर नहीं आ रहा है, तो इसलिए गिलहरी और चिड़िया आराम से नीचे घूम रही हैं पूरे में। तो ये देखिए बास्केट प्लांट है मेरे पास। तो इसमें फ्रेंड्स मेरे मेरे गार्डन में पहली बार फूल आए हैं, तो बड़े सुंदर फूल आए हैं, छोटे छोटे से वाइट कलर के फूल आए हैं। मैंने इससे पहले ये फूल नहीं देखे थे, अब की बार ही देखे हैं। तो इस तरह का फूल इसके प्लांट के ऊपर आता है। मैं सोचती थी इसमें फूल आते ही नहीं है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी मेरी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और होली को एंजॉय करें, होली मनाएं, मज़े करें और गुजिया और मठरी खाएं। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में। Okay, bye bye.